नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का एक और नई एंड फ्रेश वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि भारत की टॉप यूनिवर्सिटी में से दो यूनिवर्सिटी ने आज परीक्षा का कार्यक्रम यानी कि संशोधित स्कीम जारी की है, जो कि हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। दो बड़ी यूनिवर्सिटी हैं, तो आप वीडियो को पूरा देखते रहिएगा जिससे आप लोगों को पूरी जानकारी मिल सके। तो चलिए देख लेते हैं कौन सी बड़ी दो यूनिवर्सिटी है जिन्होंने परीक्षा का टाइम टेबल घोषित किया है। आप सभी को मालूम है कि यूजीसी की गाइडलाइन के अकॉर्डिंग ये सब परीक्षा तिथि घोषित करी जा रही हैं। फिलहाल पहले हम चलते हैं अपडेट की ओर। तो पहली जो यूनिवर्सिटी है वो है छत्रपति साहू जी यानी कि कानपुर यूनिवर्सिटी ने परीक्षा का कार्यक्रम घोषित कर दिया है। हम आपको दिखा दें, हम ये ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं। यहाँ पर BA third year, BSc third year, BCom third year और भी जो भी सब विषय हैं और भी जो भी हैं यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, लिखा है बीएससी बायोटेक और बहुत सारे कोर्सेज हैं जिनकी फाइनल ईयर और फाइनल सेमेस्टर के छात्रों की जो परीक्षा तिथि है और स्कीम है जारी कर दी गई। तो पहले हम देख लेते हैं यहाँ पर बीए थर्ड ईयर वालों का। ओके, हम डाउनलोड कर लेंगे, उसके बाद यहाँ पर आपके सामने सारी तिथि आ जाएगी, किस डेट को कौन सा पेपर है, किस दिन है और कितने टाइम से है और कौन सा प्रश्न पत्र है। सारी डिटेल आप यहाँ से देख सकते हैं। आप यहाँ सब्जेक्ट वाइज अपना जो भी वो सेलेक्ट कर लीजिएगा, कहीं नोट डाउन कर लीजिएगा, जिससे आप लोगों को आसानी हो जाएगी। ठीक है, सारी जानकारी आपको इसमें मिल जाएगी, क्वेश्चन कैसे आएंगे, कितने घंटे का पेपर होगा और कौन सा प्रश्न पत्र किस डेट को है, वो सारी जानकारी मिल जाएंगी। इसको आप डाउनलोड भी कर सकते हैं छत्रपति साहू जी की ऑफिशियल वेबसाइट से। अगर कोई डाउनलोड करने में प्रॉब्लम हो रही है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे WHATSAPP GROUP से ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर मैं डाल दूँगा, तो आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं, आप इसी तरह बीएससी की भी कर लीजिएगा, बीकॉम की। ठीक है, हम डाउनलोड करेंगे नहीं, आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है, क्योंकि ज़्यादा टाइम है नहीं मेरे पास और आप सभी भी वेट कर रहे होंगे। नेक्स्ट जो बड़ी यूनिवर्सिटी है उसको मैं आपको बताऊंगा, उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपकी यूनिवर्सिटी अगली नहीं होगी तो यूनिवर्सिटी का नाम कमेंट में लिखिएगा, जिससे आपकी यूनिवर्सिटी से कोई भी स्कीम आएगी तो हम आप तक प्रोवाइड कर देंगे। ठीक है, चलिए देख लेते हैं दूसरी बड़ी यूनिवर्सिटी कौन सी है। दोस्तों, जो अगली बड़ी अपडेट आ रही है परीक्षा तिथि को लेकर, वो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से आ रही है, जिसमें बै, कल बैठक में फाइनल निर्णय हुआ कि परीक्षाएं कैसे कराई जाएंगी और संशोधित गाइडलाइन भी जारी की गई है इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की ओर से। तो इसमें लिखा ऑनलाइन होंगी अंतिम वर्ष सेमेस्टर की परीक्षाएं, बाकी होंगे प्रमोट। ये कल फाइनल मीटिंग हुई थी, उसमें ये डिसीजन हुआ है। ये आप लोग अपडेट देख लीजिए, डेट देख लीजिए। ठीक है, चलिए थोड़ा डिटेल में समझ लेते हैं क्या कुछ है इसमें संपूर्ण जानकारी। लिखा है इलाहाबाद विश्वविद्यालय सत्र उन्नीस बीस के तहत अंतिम वर्ष एवं अंतिम सेमेस्टर की परीक्षाएं ऑनलाइन आयोजित की जाएंगी। यानी साफ साफ क्लियर हो रहा है कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की जो परीक्षाएं हैं वो मीटिंग में डिसाइड हुआ है कि ऑनलाइन कराई जाएंगी। बाकी छात्रों स्नातक प्रथम व द्वितीय वर्ष और अंतिम सेमेस्टर को छोड़कर अन्य सभी सेमेस्टर के छात्र को बिना परीक्षा अगली कक्षा में प्रमोट किया जाएगा। यानी फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर की बात कर रहे हैं। अंतिम वर्ष एवं सेमेस्टर में उन्हीं विषयों की ऑनलाइन परीक्षाएं होंगी जिन विषयों की परीक्षाएं लॉकडाउन के कारण स्थगित कर दी गई थी। यह महत्वपूर्ण निर्णय सोमवार को बुलाई गई इलाहाबाद विश्वविद्यालय की एकेडमिक काउंसिल काउंसिल की बैठक में लिया गया। हम आपको बता दें कि फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर को प्रमोट करके, ठीक है, उन्हें एवरेज मार्क देकर उन्हें प्रमोट कर दिया जाएगा, ठीक है। और साथ साथ में ये भी बताया जा रहा है कि जो फाइनल वर्ष के जो छात्र हैं उनकी जो भी परीक्षाएँ बाकी बाकी थी, जैसा कि लॉकडाउन से पहले कुछ परीक्षाएँ हो चुकी थी, ठीक है, तो उन परीक्षाओं को नहीं लिया जाएगा। जो बाकी परीक्षाएँ हैं वो अब सितंबर मंथ में ली जाएंगी। ओके, लिखा है कोविड नाइन्टीन के कारण बड़ी संख्या में छात्र छात्राओं ने विश्वविद्यालय प्रशासन को आवेदन देकर अंतिम वर्ष एवं अंतिम सेमेस्टर की परीक्षा स्थगित किए जाने या ऑनलाइन परीक्षाएं कराए जाने की मांग की थी। इसी का ध्यान में रखते हुए सोमवार को ऐसे सोमवार को हुई एकेडमिक काउंसिलिंग की बैठक में अंतिम वर्ष एवं अंतिम सेमेस्टर की परीक्षाएं ऑनलाइन आयोजित किए जाने का निर्णय लिया गया। लॉकडाउन घोषित होने से पहले विश्वविद्यालय में स्नातक की नौ दिन की परीक्षाएं हो चुकी थी। ऐसे में सत्र उन्नीस बीस के तहत जिन विषयों की परीक्षाएं नहीं हुई थी केवल उन्हीं विषयों की परीक्षाएं ऑनलाइन आयोजित की जाएंगी। ओके, और लिखा है ऑनलाइन परीक्षा के लिए इलाहाबाद विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर पेपर अपलोड किए जाएंगे। छात्रों को ऑनलाइन पेपर खोलना होगा और उसके बाद कॉपी पर किन्हीं चार सवालों के जवाब लिखने होंगे। परीक्षा पूरी होने के बाद छात्रों को अपनी कॉपी को स्कैन कर अपलोड करना होगा और बाद में कॉपी ऑनलाइन चेक की जाएंगी। यहाँ पर बताया जा रहा है कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय की जो वेबसाइट है उस पर क्वेश्चन पेपर अपलोड किए जाएंगे, जहाँ पर आप सभी के रिटर्न में एग्जाम होंगे। चार क्वेश्चन होंगे जिसमें से आप लोगों को उन सारे क्वेश्चन का आंसर लिख के ऑनलाइन ही उनको सबमिट करना होगा स्कैन करके। और लिखा है परीक्षा और कॉपी अपलोड करने के लिए कुछ चार घंटे का समय दिया जाएगा। दो घंटे में परीक्षा देनी होगी और इसके बाद दो घंटे में कॉपियाँ को स्कैन करके अपलोड करना होगा। परीक्षा नियंत्रक प्रोफेसर रमेंद्र कुमार सिंह का कहना है कि छात्रों को दो घंटे का अतिरिक्त समय इसलिए दिया जाएगा क्योंकि इंटरनेट कनेक्टिविटी या अन्य तकनीकी कारणों से कोई अड़चन आती है तो छात्रों को समस्या ना हो और उन्हें पर्याप्त समय मिले। और भी बहुत सारी अपडेट हैं, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं फिलहाल, लेकिन मेन मेन पॉइंट ये था जो मैं आपको बता दिया हूँ, ठीक है। इसी तरह की अपडेट अगर आप चाहते हैं तो हमारे चैनल से जुड़े रहिए। आपकी यूनिवर्सिटी का नाम कमेंट में लिख दीजिएगा, जिससे कोई अपडेट आएगी तो हम आप तक प्रोवाइड कर देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।